चारो लाल जी छोटे छोटे थे और मैंने जैसा की प्रारंगों में कहा मेरे राघो जी मैया के कई के भवन में ही रहते थे और भरत जी मा कौशल्या के महल में रहा करते थे जब राम जी ने पहली बार मा शक्त कहा आप बताईए किस मा के लिए ये आनंद का पल नहीं होता जब बच्चा पहली बार मा मौनता है कौशल्या जी के सामने राम जी ने पहली बार मा कहा तो मिया कौशल्या ने राम जी के मुख पर हाथ रख लिया क्यूं हाथ रख लिया बोला बिटा तुने बोला तो बहुत सुन्दर पर गलत बोला क्या गलत बोला मैं तेरी महिया नहीं हूँ मैं तेरी महिया नहीं हूँ तो कौन है मेरी महिया महिया को शल्या करती है वारी जाओं भाईया तेरी महिया के के राखो जी आपकी महियां तो क्यक्यजी है में तो भरत की महिया हूं इतना प्रेम था मैया के कई के भवन में राम जी खेल रहे अचानक भईया भरत थे लक्षमर जी थे इस्ट्रुब्न जी थे रागो जी ने एक लीला करी के कई मा के कश में गए और जाकर पीछे से मा के कई के आकों पर अपने हाथ रख दे और आवाज बदल कर बोला बतातू मैया में कौन हूँ मैया के कई तो इस पर्ष से भी जान जाती थी कि कौन मेरा राम है कौन मेरा भरत है फिर भी राम जी को प्रसंद करने के लिए के केई जी ने कहा ये लगता है मेरा लक्षमर आया है रागो जी ने कहा नाना मैया तु तो हार गई हात हाटाया बुला में आकर बेठ गए मुईया के कई ने कहा अरे ये तो राम था मुझे लगा लक्षमड आया राम जी किलकारियां भर कर हसने लगे कहने लगे मा तू हार गई मैं जीत गया अब जीते हुए को कुछ उपहार तो तुझे देना पड़ेगा मुझे के कई ने कहा अपने पुत्र को तो मैं प्राण भी दे दो अब राम जी गंभीर हुए राम जी उठकर खड़े हुए गंभीड़ता से कहा मा तु मुझे ग्या दे सकते कई कई जी ने कहा पुत्र प्राण मांग ले तो मैं प्राण भी दे सकते राम जी ने कहा मा प्राण मांगूंगा तब तो मेरी मैया का देह छूट जाएगा मुझे प्राण ने चाहिए मा पर मैं जो तुस्से मांगूंगा उसमें प्राण जाने से कम कस्ट होने वाला भी नहीं प्राण जाने से मनुश्य एक बार कस्ट पाता है एक बार मरता है पर जो मैं तुस्से मांगूंगा हर पल तेरे प्राण जाएंगे तु हर पल मरेगा, बोल देगी, मैया केके ने कहा, अगर मेरे राम की इसमें प्रसंदता है, मैं ये दे दो, मांग तु सही, राम जी ने कहा, इतना ही नहीं मा, तेरा भरत उससे बात नहीं करेगा, मैया केके की आँखों में आशु आ गए, लेकिन फिर वेगम भीटा से कहा, राम भरत बात नहीं करेगा, तुम तु मुझसे बात करूगे न, राम जी ने कहा, मां जीवन में वो छड़ नहीं आ सकता, जब राम उपनी मा केके इसे नहीं बात करेगा, तो दे दो, आगे मैया मैं पुनह कहा, मैं ये भी करने को तैयार हूँ, राम जी ने कहा, इतना ही नईमा, पूरे संसार वाले तुझे दोश लगएंगे, इतना ही नईमा, संसार में आज के बाद कोई मां अपनी बेटी का नाम के कैई नहीं रखेगी, इतना ही नईमा, तेरा भरत जिन्दगी में तेरा मुक मुक नहीं देखेगária तुझे मा कहकर नहीं बुलाएगा अब बता क्या देगी रामजी से मैं आणके कईने कहा कोई मुझे मा कहे ना कहे कोई और मेरी और देखे ना देखे बस इतना बताओ रगुनन्न आप मुझे मा कहोगे की नहीं क arch give को और देखोगे कि नहीं देखोगे कोई और des 5 मुझे फर्क नहीं पड़ता आप मेरी सुनों गे कि नहीं सुनोंगे आप तो मुझे मुझे लोर राम जी ने कहा मा जीवन में पभी ये नाईगा मैए कि मया कही ने उस दिन वचन दिया जो मागोगे दी और क्या मांगा मा जब पिता जी मेरे लिए राजगत्दी की तयारियां कर रहे हो ना उस समय आप मेरे लिए वनवन स्माग देना उस समय वनवन की बात कर देना यह उस समय का दिया गया वचन है जो के के ऐसे पुछिए क्या कैकेई मां के बराबर त्याग कोई कर सकता है संसार की मिंदा को ले करके संसार के सारे प्रलापों को जेलते हुए मैया कैकेई ने अपने राम जी के लिए ये सब कुछ किया भरत जी ने जब पूछा, मा, कारर बता पिता जी को क्यों ऐसे अचानक ऐसी स्थति बनी ? राम जी क्या नई थे अयोधिया में ? मंया कैकेई ने अब वो दो वरदानों की चर्चा करते मैंने दो वर्दान मांगे जो तुम्हारे प्ता जी ने मुझे दिया था पहले में मैंने तेरे लिए राज्य मांगा और दूसरे वर में मैंने राम का वनमास मांग दिया मंतरा ने बड़ी सहायता करीमे अब ये शक्त कानों में पड़े इस्थति का हुई भरत ही विश्रे उपे तो मरन सुनते राम बान गौँ भरत जी को पिता जी के मृत्यू की बात भूल गई और अब क्या याद रहा राम जीवन चले गए बस ऐसे अर्थ में समझिये जैसे आप किसी रास्ते से कोई वेक्टी जा रहा हो और अचानक वो गाड़ी से गिर जाए एक हाथ में खरोच लग जाए लेकिन जब तक वा हाथ दूसरा उठाने की कोशिश कर रहा हो देखता है दूसरा हाथ तो उठी नहीं रहा किसी ने बोला भया लगता ये तो फैक्चर हो गया है अब वेक्टी खरोच को भूल जाएगा और इस तूटे हाथ पर निगाह चली जाएगा ये दर्द इस दर्द के आगे छोटा पड़ जाएगा एसी ही इस्तिती हुई भया भरत की अब दश्रत जी के ना रहने की बात छोटी हो गई जैसे ही सुना की मेरे भया वन चले गए इतना कहने के बाद भरत जी ने मा के कई को बहुत कुछ कहा है क्या कहा क्यूं कहा इस पर अगर निगाह ना डाले बस इतने से समझ ले जिस राम प्रेम में मा के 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 ने ये कार्य किया उसी राम प्रेम में मैं भया भरत ने मा के के को बोलाता कारण ये भी हो सकता है भया भरत ने देखा जीवन भर मेरी मा ने मुझसे प्रेम ना करके राम जी से जादा प्रेम किया है और आज एक समय पे इनकी आ सकती मुझे से आकर जुड़ गई कुछ ऐसा करूं कि जो प्रेम राम जी से था वो प्रेम पुनह माके के इकाउन से हो जाए इसलिए कट शब्ट कहीं भरत जी महराज ने इधर जब बोला शत्रुग्न जी ने मंथरा पर प्रहार किया अब ये जैसे ही भरत जी ने देखा छुड़वाया लेकर पूचे कहां शत्रुग्न यहां हमारा कोई नहीं है भाईया चल हम अपनी माक और शल्या के पास चल चले सीधा माक और शल्या के भवन में चल पड़े श्री दश्रत जी महराज जीवन में अगर हम ये विचार करें कि संपत्ति या संतति ये हमारे आखरी समय में हमारे काम आ जाएगी तो ये कोई आवश्यक नहीं है बिलुकुल आवश्यक नहीं है दश्रत जी के कितने पुत्रे हैं? कितने पुत्रे हैं? जोर से बोली चार पुत्र हैं हम आप कहते हैं अगर पुत्र जब तक ना हो तब तक भगवान से रोज मांगते हैं ना तो एक खुल दीपक देदे एक घर का छिराग देदो अंतिम समय में जो मुझे मुझे मुखाग नि दे सके एक बेटा देदो आज दश्रत जी के इस दृष्ष को चार पुत्र हैं लेकिन अंतेश्टी के लिए भी दश्रत जी को इंतिजार करना पड़ा है पुत्र रत रहे चार किन्तु चारों के चारों दूर है घर से और सब कुछ होते ही कराजा अपने यंतिम संस्कार को तर से सब कुछ है फिर भी प्रतिक्षारत है मेरा पुई नहाँ है तर से सब कना उगझ है अटी कर दो मं कार वेए सब कर दषाएब के लिएर